आज 9वां दिन है और जगदानंद सिंह कार्यालय नहीं पहुंचे हैं राजद के, लेकिन एक सुखद खबर आ रही है कि वो 10 सर्कुलर रोड यानी कि राबड़ी देवी के आवास पर पहुंचे हैं tejaswi yadav से मिलने के लिए। अब नमस्कार, मेरा नाम prashant rai है, आप Janta Junction देख रहे हैं।
उत्तम हो चारा, स्वस्थ हो पशु हमारा। मिनरल एवं विटामिन से भरपूर शिवगंगा पशु आहार।
दूध की बहार हो, शिवगंगा पशु आहार हो।
तेजप्रताप यादव को खबर में लाने के लिए मुझे डर लगने लगा है अब, लेकिन क्या करें, पत्रकार हैं तो खबर बतानी पड़ेगी आपको। तेजप्रताप यादव ने जगदानंद सिंह को हिटलर कहा था खुले मंच से, और इसी के चलते 9 दिन से जगदानंद बाबू और राजद के कार्यालय नहीं पहुंच रहे थे। और सबसे बड़ी बात हुई थी 15 अगस्त को, जब जो राजद का झंडा तोलन होता है जिसको जगदानंद सिंह करते आ रहे हैं, उसको जगदानंद सिंह वहां नहीं पहुंचे राजद कार्यालय 15 अगस्त को। और आज 9वें दिन खबर यह है कि मीटिंग हो रही है tejaswi yadav और जगदानंद बाबू के बीच। खबर के अनुसार जगदानंद सिंह से पहले फोन पर बात हुई है और उसके बाद जगदानंद सिंह tejaswi yadav से मिलने पहुंचे हैं। आपको बता दें कि tejaswi yadav जब से दिल्ली से पटना आए हैं तब से लगातार पत्रकार उनसे ये पूछ रहे हैं कि आखिर जगदानंद बाबू ऑफिस क्यों नहीं आ रहे हैं, और इस बात का कोई भी जवाब tejaswi yadav के पास नहीं था। हालांकि कल tejaswi yadav ने झल्ला कर कह दिया कि मीडिया वालों को कि आपको क्या जगदानंद सिंह ने फोन करके बोला है कि वो नाराज है। और अभी खबर आ रही है कि जगदानंद सिंह 10 सर्कुलर रोड पर मिलने गए हैं tejaswi yadav से और वहां बातचीत हो रही है। सूत्रों के अनुसार खबर यह भी है कि जगदानंद सिंह मानने के मूड में नहीं है, क्योंकि यह कोई पहली बार नहीं है कि तेजप्रताप यादव ने उनको कुछ कहा था। इससे पहले राजद के रजत जयंती समारोह में भी खुले मंच से तेजप्रताप यादव ने जगदानंद सिंह को कहा था कि लगता है कि जगदा अंकल नाराज है, और उसके बाद जगदानंद सिंह शायद इस्तीफा देने गए थे और उसके बाद खबर यह आई कि लालू यादव ने डैमेज कंट्रोल कर लिया है। लालू यादव चाह रहे थे कि tejaswi yadav को राजद का सर्वे सर्वा बनाने तक जगदानंद सिंह को कैसे भी प्रदेश अध्यक्ष बनाकर रखा जाए। और इस खबर के बाद जगदानंद सिंह ने खुद ही आकर मीडिया के सामने कहा था कि उनको तेजप्रताप यादव से कोई भी दिक्कत नहीं है। उन्होंने कहा था कि मैं पहली बार lalu prasad yadav के घर उस दिन गया था जब तेजप्रताप यादव पैदा हुए थे, और इसीलिए जो लड़का मुझे अंकल बोल रहा है उससे हम क्यों खफा होंगे। और अभी की खबर के मुताबिक जो तेजप्रताप यादव ने छात्र राजद की मीटिंग के दिन कहा था मंच से कि वो हिटलर हो गए हैं, जगदानंद बाबू पिछले 9 दिन से राजद के कार्यालय नहीं पहुंच रहे थे और अभी खबर यह है कि tejaswi yadav और जगदानंद सिंह की मुलाकात हो रही है। खबर के मुताबिक यह भी कहा जा रहा है कि tejaswi yadav लगातार ये कोशिश कर रहे हैं कि जगदानंद सिंह को मना लिया जाए और उनकी कोशिश ये है कि जगदानंद सिंह फिर से वापसी कर ले, राजद के कार्यालय आने लगे, क्योंकि अभी अगर जगदानंद सिंह गुस्सा होते हैं तो इसका पूरा फायदा जदयू को और भाजपा को मिलना तय है। लोजपा वाले भी यही बात बोल रहे हैं। और आज उपेंद्र कुशवाहा ने एक बहुत भयंकर बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि जिस lalu prasad yadav को उनके बेटे शौचालय में बंद कर देते थे, उस lalu prasad yadav की बात उनके बेटे क्यों मानेंगे, यह आज उपेंद्र कुशवाहा ने कहा है। और इस मौके पर अगर tejaswi yadav और जगदानंद सिंह की मुलाकात हो रही है तो कहीं ना कहीं tejaswi yadav इस बात का भरसक प्रयास करेंगे कि जगदानंद सिंह मान जाए। jagda babu मानते हैं या नहीं यह अलग सवाल है, लेकिन जिस तरीके से तेजप्रताप यादव ने जगदानंद सिंह पर टिप्पणी करनी शुरू की थी, इसके अलावा रघुवंश प्रसाद सिंह पर भी एक बार टिप्पणी की थी, रामचंद्र पूर्वे जो लगातार 4 बार प्रदेश अध्यक्ष राजद के रह चुके थे उनको उनके पद से हटवाया था। ये तेजप्रताप यादव का कारनामा है जिसके चलते जगदानंद बाबू नाराज चल रहे थे। लेकिन अभी मीटिंग में यह कहा जा रहा है कि tejaswi yadav अपना भरसक प्रयास कर रहे हैं कि कैसे भी जगदानंद सिंह को मना लिया जाए, जगदानंद सिंह की वापसी करा ली जाए, वरना जो फजीहत मीडिया में हो रही है, जो जदयू और भाजपा के नेता कर रहे हैं कि लालू यादव का परिवार आखिर लालू यादव की बात क्यों नहीं सुन रहा, सीनियर पार्टी के नेताओं की कोई भी इज्जत नहीं है, इन सब बातों पर अब अगर विराम लगाना है tejaswi yadav को तो उनको कैसे भी जगदानंद सिंह को मनाना पड़ेगा। और अभी जो 10 सर्कुलर आवास रोड पर मीटिंग चल रही है उसका सिर्फ एक ही मकसद है कि जगदानंद सिंह को मनाया जाए, राजद के कार्यालय बुलाया जाए और इस पूरे झगड़े को, विवाद को खत्म कर दिया जाए। जगदानंद सिंह पर अपडेट आते ही आपको हम बताएंगे कि जगदानंद सिंह ने क्या कहा, क्या वो मान गए, क्या तेजप्रताप यादव को फिर से उन्होंने माफ कर दिया, क्या वो खून का घूंट पीकर रह जाएंगे या फिर tejaswi yadav की किसी भी बात का कोई फर्क jagda babu पर नहीं पड़ेगा। ये देखने वाली बात है। जैसे खबर आएगी आपको हम बताएंगे। बाकी मेरा नाम prashant rai है, आप जनता जंक्शन देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।